नमस्कार और आप देख रहे हैं पलपल पलपल सिर्षा से अमर्शिंग जानी की विशेश रिपोर्ट दिली में सिख की निर्मम पिटाई के मामले को लेकर के आज सिर्षा में भी रोश परदाशन किया गया दिली पुलिस द्वारा एक सिख और इसके पुत्र की मामली कहा सुनी के बाद में बूरी तरह से पिटाई कर दी गई सिख को गंबीर चोटे आई थी और इस मामले को लेकर के परदेश भर में अलगलग स्थानों पर परदाशन किया रहे हैं वही सिर्षा में आज सर्व समाज द्वारा वीरत परदेशन किया गया आपको बतादा कि भगेश सिंग चोट में परदेशन कारियों ने दिली पुलिस के खिलाप रोज जताया और घटना की कड़ी निर्दा की सबी पुलिस कर्मियों को किलाप कारवाई करने की मांग भी उठाई परदेशन कारियों का कहना था कि दिली पुलिस सिख के खिलाप मोकरद मा जो दर्ज किया हुआ उसे भी हटाया जाए डीगल वे दिली मोकरद स्टेशन के लोगों ने एक नियत्य सिख पर जो शबील लगाकर लोगों को ठंडा पानी पलाने का काम कर रहा था उसके पास आगर बत्मी जी की गाली गलोच की और जिसने बाद में सिख ने जब पानी सिलस्थी उपर गुदर गया और उसने विरोध किया तब एक पलीस वाला तैश में अगर पलीटेशन वापिस गया जो अपने आट दस पलीस साथियों के साथ वापिस आया और जो नियत्य सिकर उसके छोटे बच्चे को लाठी डंडों से ठपडों से और बंदूग की बट से उसको मारा गारोड के ओपर गिसीटा गया केसों की बैद भी की गई और पगडी को लाते हमारी की जिसके विरोध में हमाज सभी सिक भाई और सभी दर्मों के लोग एक पार्टी बाजी जो पर उठकर आज यहां वरोध प्रॉजसन करने के लिए कठे हुए हैं और हम मांग करते हैं दिली प्रशासन से के दिली पिलीस के जो गुंडे थे प्लीस की बर्दी में उनके उपर पर परच्चा दर्जो कल पता चला है कि परच्चा दर्ज शिक भाई जुनों ने एक बच्चे को एक सरदार को रोड के उबर गजीदने का काम किया मारने का काम किया